मसूरी के केमटि फॉल में एक परिटक की ढूब करमाथ होने से केमटि फॉल में हड़कम मच गया है आपको बता दें कि उत्तर पर Дेश के बुलंद शहर से साथ दोस्त केमटि फॉल घूमने आये थे वहीं कैम्टी फॉल में जब सातों दोस्त ना रहे थे कि अचानक एक दोस्त का पैर फिसल गया और वे गहरे पानी में चला गया जिसे डूबने से उसकी मौत हो गई वहीं घटना की सूचना पर कैम्टी पुलिस मौके पर पहुँची और गोता खोरों की मदद से परेटक के शव को पानी में से निकाल कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया इस बात को लेकर कैम्टी पुलिस इंचार्ज नवीन जुराल ने बताया कि मौके दोस्तों से पूछताच की जा रही है साथ ही उन्होंने कहा कि प्रथम दृष्टी से ये एक दुरगटना मानी जा रही है मसूरी से समवाद दाता अजीद कुमार सिंग की रिपोर्ट हाँ एक बुलंसर जिले से साथ लोग जिनमें नीरज, कल्या, जितेंद्र, सोनू, नागेंदर, संधी और मिर्तक अर्विन ये पराता है सुबह चार बज़े के आसपास केम्टी फॉल पहुँचे यहाँ इन्होंने होटल में एक रूम लिया, थोड़ी देर आराम और नास्ता करने के बाद, करीब 10 वजे, केम्टी फॉल मुख्य तालाब में नहाने के बाद, मुख्य तालाब में नहाने लग गए, जबकि दो-ती लोगे, मुख्य तालाब के ठीक नीचे वाले तालाब म नाने के लिए पहुंच गये संभवता यह जो इनके साथ ही है और आसपास के जो लोग बता रहे थे यह फोटोग्राफी कराने के लिए फोटोग्राफी के लिए तलाब की ऊपर चट्टान में चड़ गये वहां अत्यदिक फिसलन होने के करण इसका पैर फिसल गया और यह सि साहित और मतलब बर्दी जूतों से पानी में उत्रा गया लेकिन उसके द्वारा भी काफी पर्यास के बाद भी जब डेड़ बोडी नहीं मिले हम लोग तब तक यहां पहुंच गये थे लाइफ जैकेट और आप दा परबंदन के जो भी उपकरण थे हमारे पास उसका उप अपर दितुरी जब जबस्धिक